नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़। मैं हूं आपके साथ अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महा'डिबेट का, जिसमें बात होगी कि क्या विधानसभा चुनाव के बाद अब लोकसभा चुनाव में भी Congress और SP की अलग-अलग धुन रहेगी। क्या MP में भी रहेंगे अकेले हम-अकेले तुम? यूपी में जिस तरह SP ने बिना Congress से बात किए 16 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी, अब मध्य प्रदेश में भी गठबंधन के भविष्य पर सवाल खड़े हो रहे हैं और इसी पर है आज की मध्य प्रदेश की महा'डिबेट। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के दौरान Congress और समाजवादी पार्टी की तलखी, सब पक्षों के बीच हुई मारपीट, मारपीट के दौरान फायरिंग भी की गई दो युवकों को। SP को वोट देना यानी वोटों की बर्बादी है। Ahilesh Yadav ने भी Congress पर जोरदार हमला बोला था। आखिरकार दोनों ही पार्टियों ने अलग-अलग चुनाव लड़ा और उसका क्या हश्र हुआ ये भी सबने देखा। Congress का सत्ता में आने का सपना तो टूटा ही, SP का MP में अब तक का सबसे खराब प्रदर्शन रहा। पार्टी को नोटा से भी कम वोट मिले और अब लोकसभा चुनाव से पहले भी वही हालात नजर आ रहे हैं। Congress और SP में ऑल इज वेल नजर नहीं आ रहा। नेताओं की कथनी और करनी में अंतर है। Ahilesh Yadav गठबंधन में रहने की बात तो कह रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में बिना Congress से बात किए प्रत्याशियों की लिस्ट भी जारी कर दी। तो सवाल है कि MP में क्या होगा। Congress का कहना है गठबंधन में सब कुछ ठीक है, जबकि SP कह रहे हैं कि कोई भी फैसला Ahilesh Yadav ही लेंगे।
समाजवादी पार्टी की बात है तो हमारे इंडिया गठबंधन का एक प्रमुख हिस्सा है वो, और भले ही ये विधानसभा चुनाव में उस पर सहमति नहीं बन पाई थी, लेकिन लोकसभा चुनाव में लगभग सहमति बन गई है। उत्तर प्रदेश जहाँ पर समाजवादी एक प्रमुख भूमिका में है, सबसे प्रमुख भूमिका में है, उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में हमारी उनसे सहमति बन गई है। तो मध्य प्रदेश में मुझे नहीं लगता ऐसी कोई बात होगी कि जिससे असहमति बने।
और इंडिया के घटक दल के साथ में बैठकों का दौर जारी है। जो भी निर्णय होगा इंडिया गठबंधन के साथ में माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री Ahilesh Yadav ji प्रेस मीडिया के साथियों को बताएंगे।
जाहिर सी बात है निर्णय अखिलेश लेंगे, लेकिन अखिलेश जैसे फैसले ले रहे हैं और मध्य प्रदेश में हाल के चुनाव में Congress और SP के बीच जो अनबन देखने को मिली है उसे देखते हुए MP में Congress और SP का गठबंधन आसान नजर नहीं आ रहा। बीजेपी भी यही बात कह रही है।
तो झगड़े जारी और विधानसभा चुनाव में भी हमने देखा कि जिस प्रकार Ahilesh Yadav के बयान चिरकुट चालू पार्टी और कौन अखिलेश अखिलेश कमलनाथ जी ने कहा था, झगड़े देख ही चुके हैं विधानसभा चुनाव में भी आमने सामने लड़े। वही स्थिति मध्य प्रदेश में होगी, Congress अकेले चुनाव लड़ेगी, कोई गठबंधन नहीं होगा, सभी दल अलग अलग चुनाव लड़ेंगे और भारतीय जनता पार्टी का तो निश्चित तौर पे इस बार इतिहास रचेगी, उनतीस में से उनतीस सीटें जीतेगी।
तो आज की महाडिबेट में होंगे कुछ बहुत जरूरी सवाल। किन सवालों पर फोकस रहेगी आज की डिबेट, उन पर डाल लेते हैं नजर। सवाल नंबर एक, यानी कि पहला सवाल क्या है, स्क्रीन पर आपको दिखा देते हैं। विधानसभा चुनाव में थी जंग, क्या अब आएंगे संग? ये पहला बड़ा सवाल है। दूसरा सवाल क्या है, आइए वो भी देख लेते हैं। अगर गठबंधन टूटा तो किसे होगा घाटा, कौन रहेगा फायदे में, यह भी बड़ा अहम सवाल है। तीसरा और आखिरी सवाल जिस पर आज की डिबेट फोकस रहेगी वो है Congress के लिए समाजवादी पार्टी जरूरी है या मजबूरी है। तो इन सवालों पर हम अपनी डिबेट को आज फोकस रखेंगे। मेरे साथ खास मेहमान भी जुड़ चुके हैं, आपका परिचय उनसे करवा देते हैं। विवेक त्रिपाठी जी हैं, यूथ Congress मीडिया के अध्यक्ष हैं। सरमन नगेले हैं, वरिष्ठ पत्रकार जुड़ चुके हैं मेरे साथ सरमन नगेले जी। बीजेपी का पक्ष रखने के लिए उनके प्रवक्ता हैं डॉक्टर दुर्गेश केसवानी जी और साथ ही समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं प्रदीप भाटी जी और राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर राकेश गोयल जी भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आपको सभी मेहमान अब जल्द ही टीवी स्क्रीन पर दिखाई भी देंगे, लेकिन पहले यहां दुर्गेश केसवानी जी मैं आपका रुख कर लेती हूं। समझना आपके लिए भी जरूरी होगा, आपसे हमारा समझना जरूरी होगा कि जो SP और Congress के बीच गठबंधन को लेकर कभी हां कभी ना, कभी समझ और कभी नासमझी देखने को मिल रही है, कहीं ना कहीं बीजेपी के रहा आसान।
देखिए अपर्णा जी, पूर्व में भी ये दल सभी एकजुट होकर ही जनता के बीच में गए थे, तो इनको यूपीए के नाम से गए थे। अब क्योंकि वो दुकान उनकी चली नहीं तो अब इंडी के नाम से ये लोग नई दुकान के साथ खड़े हैं। पर जो टूट है उनके अंदर की, जो फूट है, जो आपसी जो ना उनकी रसाकशी है, वो जनता स्पष्ट रूप से समझ रही है। और हम तो माननीय मोदी जी के मूल मंत्र सबका साथ सबका विकास और सबके विश्वास को लेकर हम जनता के बीच में हैं। आपने अपनी रिपोर्ट में खुद ही बताया कि SP को आज तक का सबसे बड़ा नुकसान इन विधानसभा चुनाव में हुआ है, Congress को भी इस चुनाव में नुकसान हुआ है। तो आप देखेंगे कि हम उनतीस सीटों को लेकर हम अपनी रणनीति बना रहे हैं। उनतीस की उनतीस सीटें हम कैसे जीते, हमारा हमारा वो ध्येय है। और निश्चित रूप से हमारा देवतुल्य कार्यकर्ता केंद्र की जन कल्याण योजनाएं हम लेकर जनता के बीच में जाएंगे। हम आरोप और आलोचनाओं और झगड़ों को लेकर हम जनता के बीच में नहीं जाते। हम तो अपने विकास के मॉडल को लेकर जो हमने काम किए उसको लेकर जनता के बीच में जाते हैं और जनता निश्चित रूप से आशीर्वाद देती है।
जी।
आप देखेंगे 2003 से लेकर सतत आशीर्वाद देती है।
हाँ, जो आशीर्वाद मिल रहा है गदगद तो जाहिर तौर पर उससे आप हैं ही, लेकिन बढ़ती हूँ भाटी जी आपकी तरफ। जरा ये बता दीजिए, जो पार्टी के बड़े नेता विधानसभा चुनाव में SP को वोटों की बर्बादी बता रहे थे, आम चुनाव में क्या आपकी पार्टी को सम्मान दे पाएंगे? क्या उतनी अंडरस्टैंडिंग बन पाएगी?
देखिए, इंडिया गठबंधन <clears throat> बड़ी मजबूती के साथ चुनाव लड़ेगा और हम लोग सब एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं। पहले भी हमने ये कोशिश 2017 में Congress के साथ की थी, उसके बाद 2019 में हम बसपा के साथ चुनाव लड़े उत्तर प्रदेश के अंदर, तो हम और लोकसभा चुनाव लड़े 19 का बीएसपी के साथ। तो हम ये चीज़ इस बार भी हम साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। बीजेपी को अपने गिरेबान में अपने आप झांकना चाहिए। 26 जल दल उनको छोड़ के जा चुके हैं। अगर जब से एनडीए बना है बात करें तो हार जीत तो चुनाव में लगी रहती है। अगर आप देखें दो जब से जनसंघ बना, जब से भारतीय जनता पार्टी तो 1980 में बनी, इक्यावन से लेके भारतीय जनता पार्टी खुद 80 में बनने के बाद 40 चुनाव हारी है और उसके बाद पहली बार सत्ता बन में काबिज हुए। 25 से 30 साल जनसंघ चुनाव हारता रहा और उसमें बड़े बड़े नेता आडवाणी जी और अटल बिहारी वाजपेयी जी जनसंघ के समय से रहे। तो चुनाव में हार चीज़ चलती रहती है। आज जनता इनको जिता के इनको भेजा है, लेकिन मेन मुद्दे जो हैं उन पे हमारा ध्यान रहना चाहिए। 40 ऐसे बड़े वादे हैं जो भारतीय जनता पार्टी को पूरे करने थे 2022 में।
हम्म
उन वादों का क्या हुआ उसके बारे में बताएं। किसान की आय दुगनी से लेके उसकी इनपुट कॉस्ट तो डबल हो गई और आय आधी हो गई। उसके अलावा पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी 2022 में हो जानी चाहिए थी, अब 27 और आगे सुनने में आ रहे हैं 32 में जाके होगी। जो करंट जीडीपी रियल टर्म्स में रेट है, ग्रोथ रेट है, वो साढ़े चार परसेंट पे लुढ़क रहा है। और जहाँ तक बात है स्मार्ट सिटी बननी थी, उत्तर प्रदेश के अंदर भी 20 स्मार्ट सिटी बननी थी, आदर्श विलेज बनने थे, बुलेट ट्रेन और काला धन, तो शायद काला धन बुलेट ट्रेन में आएगा।
हम्म चलिए विवेक त्रिपाठी जी का काम आपने आसान कर दिया, पूरा होमवर्क लेकर, पूरी फाइल लेकर आप आए हैं केसवानी जी को घेरने के लिए।
सो बहुत सारी चीज़ें हैं जो।
विवेक त्रिपाठी जी, लेकिन मैं अब आपका रुख कर लेती हूँ। यहाँ पर SP तो पूरा सम्मान देने की बात करिए, लेकिन जरा आप बता दीजिए कि लोकसभा चुनाव को लेकर कब तक दोस्ती, गाढ़ी दोस्ती है, ये साफ हो जाएगा।
अब आ गया, ठीक है
विवेक जी, सवाल आपसे है मेरा।
जी, माफी चाहूंगा, मैं आपका प्रश्न नहीं सुन पाया।
सर, आप इससे पहले वाले गेस्ट को सुन पा रहे थे क्या? मैं बस कंफर्म करना चाह रही हूँ। नहीं कंफर्म, आप नहीं सुन पा रहे, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
नहीं नहीं, माफी चाहूंगा, डिस्कनेक्ट डिस्कनेक्ट हो गया था।
आ, मेरे साथ स्टूडियो में प्रदीप भाटी जी हैं, SP के प्रवक्ता हैं, आप ही के साथ ही पार्टी के प्रवक्ता हैं। वो यहाँ पर बीजेपी को घेरने के लिए तमाम मुद्दे गिनवा रहे थे, लेकिन मेरा सवाल यहाँ पर यह है सर, आम चुनाव से पहले बीजेपी तो गांव में रात गुजारने का अभियान से लेकर तमाम अलग तरह के अभियानों में व्यस्त है, लेकिन Congress और SP के बीच गाढ़ी दोस्ती को लेकर अभी भी संशय प्रकट किया जा रहा है। उन सवालों पर पूर्ण विराम कब तक लग जाएगा?
नहीं, निश्चित ही पूर्ण विराम के लिए थोड़ा सा आपको इंतजार करना होगा और इंडिया गठबंधन में समाजवादी हमारी महत्वपूर्ण भूमिका में रहेगी और हमारी सहयोगी के रूप में हम चुनाव में जाएंगे और निश्चित ही उसके बेहतर परिणाम होंगे। जिस तरीके से आज भाजपा ने चुनाव से पहले जो वादे देश की जनता के साथ में किए थे, उन सभी वादों में वो विफल साबित हुई है। आज देश का युवा रोजगार की तलाश में दर दर की ठोकरें खा रहा है, रोजगार देने में असफल साबित हुई है। तो कहीं ना कहीं आज आम जनता में भाजपा को लेके एक प्रश्न चिन्ह है। देश का युवा अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहा है। चुनाव से पहले जो वादे किए गए थे दो करोड़ रोजगार के, वो कहीं ना कहीं जमीनी स्तर पर सफल नहीं हो पाए हैं। तो इन सभी मुद्दों को लेकर हम जाएंगे और जनता के बीच में जाएंगे और समाजवादी पार्टी इस पूरे गठबंधन में महत्वपूर्ण भूमिका में रहेगी और हम साथ में चुनाव लड़ेंगे। और उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सभी पूरे देश में हम जहां जहां समाजवादी के साथ में चुनाव लड़ेंगे तो मैं समझता हूं कि बेहतर परिणाम सामने आएंगे।
बहुत डिप्लोमेटिक आंसर दिया आपने। राकेश गोयल जी, जरा ये बता दीजिए, कमलनाथ उस वक्त अति आत्मविश्वास में थे कि मध्य प्रदेश में तो सरकार बदल रही है, Congress की सरकार आ रही है, वो मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। तो उस समय उन्होंने सपा को वोट देना, SP को वोट देना वोटों की बर्बादी बता दिया। और जो घटता जनाधार है, जो हम ग्राफिक्स जरिए टीवी स्क्रीन पर दिखा भी रहे हैं समाजवादी पार्टी का मध्य प्रदेश के अंदर, कहीं ना कहीं वो उनकी बात से वो आंकड़े इत्तेफाक भी रखते हैं। लेकिन अब लोकसभा चुनाव से पहले Congress के लिए SP जरूरी है या मजबूरी है?
देखिए, MP के अंदर तो अगर हम देखते हैं तो समाजवादी पार्टी का कोई ज़्यादा जनाधार अब बचा हुआ नहीं है और जो इंडी गठबंधन का जिस उद्देश्य से जन्म किया गया था कि इतिहास बनाने के लिए, मुझे लगा इलेक्शन से पहले वो खुद ही इतिहास बन जाएंगे कि जिस तरीके से उसके अंदर टूट दिखाई दे रही है, जैसे जो इन्होंने I N D I A बनाया उसमें एन गायब हो गया, नीतीश जी गायब हो गए, डी से दीदी गायब हो चुकी हैं, आप अलग चल रही है, ए अलग गायब हो गया, तो सिर्फ आई बचा है। तो शायद ये दोनों आई मिलके शायद कुछ चमत्कार करना चाहेंगे, पर मुझे लगता नहीं कि बहुत बड़ा कुछ कर पाएंगे। और पूरे तरीके से इस वक्त देश का जो मूड है वो बीजेपी के फेवर में दिखाई दे रहा है और बीजेपी एक भारी बहुमत से मुझे लग रहा है कि शायद वापसी नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे और अपना एक इतिहास रचेंगे कि गैर कांग्रेसी पहले ऐसे प्रधानमंत्री तीन बार लगातार इस पारी को खेल जाएंगे और तीन बार विजेता रहेंगे और पंद्रह साल से ज़्यादा वो शासन करेंगे। ये मुझे नजर आता है।
भाटी जी यहाँ पर कुछ कहना चाह रहे हैं, लेकिन मैं चाहूंगी अब हमारी पीसीआर टीम तमाम जो मेहमान हैं उनको दिखाएं स्क्रीन पर, ताकि मुझे मालूम पड़े कि कौन किस वक्त अपना अपनी बात रखना चाह रहा है। भाटी जी, आप मुस्कुरा भी रहे थे और कुछ कहना भी चाह रहे थे, कहिए फिर मैं आगे बढ़ती हूँ।
देखिए, ये दौर बड़ा ही नाजुक है, हम पे हमले दर हमले हैं और दुश्मन का दर्द यही, हम हर हमले पर संभले हैं। तो चिंता मत करिए राकेश जी, बीजेपी के हमारे भाई, जब चुनाव आएगा तो बड़ी मजबूती से हम चुनाव लड़ेंगे। आप दो चार चुनाव जरूर जीत गए हैं, आगे देखिए अभी आगे होता है क्या, अभी तो शुरुआत हुई है। और जिस तरह से जो दर्द आपने लोगों को दिया है वो दर्द लोग कैसे भूल जाएंगे। महंगाई लोग भूल सकते हैं, महंगाई दर जो आप 2004 से 14 का दर देखेंगे अगर एवरेज करेंगे इन्फ्लेशन को, और 2014 से अब 2024 का इन्फ्लेशन करेंगे उसमें लगभग 25% एवरेज ग्रोथ में, एवरेज में इजाफा है। इसी तरह से अनएम्प्लॉयमेंट आपका हाईएस्ट रहा है। काले धन की आप बात कर रहे थे, बत्तीस हज़ार करोड़ आपने 2022 में जमा करवा दिया। अन्ना आंदोलन कर रहे थे 2011 में जब साढ़े आठ हज़ार करोड़ सिर्फ काला धन जमा था स्विस बैंक में। अब क्या हुआ उसके बारे में हमारे यहाँ पे यूपी के अंदर भर्ती घोटाला होता है, वो आपके व्यापम जैसा एक भर्ती घोटाला होता है जिसमें सब अपने मंत्री संतरी बेटे सब सबकी भर्ती कर देते हैं वो। और खुद यहाँ पे बीजेपी प्रवक्ता जाके बिहार के अंदर अपना बेटी को, हमारे एक प्रवक्ता भाई अपनी बेटी की नौकरी वहाँ पे दिला रहे हैं, तो ये हाल तो खस्ता का होता है।
सब भ्रष्टाचारियों पे भाटी जी नकेल कसी जा रही है, सब भ्रष्टाचारियों पे नकेल कसी जा रही है।
तो तो
और इसी इंडी गठबंधन के जो लोग हैं वो छुपते फिर रहे हैं ईडी से, सीबीआई से, और जब उनके ऊपर कोई जांच होती है, जब वो लाखों लाखों रुपए, करोड़ों अरबों रुपए उनके तिजोरियों से मिलते हैं तो अपना हाथ झाड़ के वो एक निजी मामला बता देते हैं।
नहीं, ये देखिए, ये ये ईडी देख देखिए देखिए दोस्त, देखिए ऐसा ही ऐसा ही 2022 में आप आपने कहा था जब यूपी के अंदर, नहीं नहीं देखिए, जब आप यूपी में,
ये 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 हमने साहू जी वाले मैटर में भी देखा था, जब तिजोरियां सोना उगल रही थी, जब
देखिए इस
अच्छा मेरा जवाब तो सुन लीजिए
तिजोरियां पैसा उगल रही थी।
गर्मा, जो ये गर्मा गर्म,
राकेश जी, जवाब सुन लीजिए एक सेकंड। आपने 2022 में भी ये किया था कि हम आ, दो एक व्यापारी के यहाँ पे, जैन साहब के यहाँ पे हम वो किया, आपने रेड करी और पता चला वो आपकी पार्टी से ही जुड़े हुए निकले। अब तो आपकी ईडी भी कह रही है कि हमें पिंजरे में पर भेजे गए हैं। अब आप समझ जाइए कि जिसको जो पिंजरे में बंद है उसे पर भेज के क्या फायदा।
नहीं, जो भी जांच होती है निष्पक्ष होती है। देखिए इसमें पार्टी का मैटर ही नहीं है, जो भी जांच है वो निष्पक्ष होती है।
तो ईडी आपकी सही सहयोगी दल हो गई है।
आप खुद ही इस बात को कह रहे हैं कि अगर कोई आपकी अगर कोई बीजेपी से जुड़ा हुआ भी है और अगर उसमें कोई भ्रष्टाचार किया तो मोदी जी उसको भी, मोदी जी
अब बताइए किसको करा है, किसको
ठीक है,
उसको, आप खुद ही बता रहे हैं, आप खुद ही बता रहे हैं कि जैन साहब के
करा है? 90 परसेंट ईडी के अपोजिशन के ऊपर है केसेस।
एक मिनट,
ऊपर छापा मार दिया और जैन
आप बताइए ना,
एक मिनट, एक मिनट,
साहब अपनी पार्टी से निकले।
90 परसेंट ईडी के अपोजिशन के ऊपर केसेस है, आप कह रहे
एक मिनट, एक मिनट, केसवानी जी,
अपोजिशन ने
हैं बीजेपी पे किया गया,
केसवानी जी यहाँ पर कुछ कहना
अपोजिशन ने करप्शन ही
बताइए
चाह रहे हैं। ठीक
इतना किया है भाई साहब,
किसको कही है,
है, ठीक है, भाटी जी, भाटी जी
अपोजिशन ने करप्शन ही
बताइए,
एक मिनट, ठीक
इतना किया है।
नहीं बताइए
है,
देखिए अपन
किसको किया है,
हाँ हाँ,
अपन
हम भी तो जाने एक दो नाम।
दुर्गेश केसवानी जी बीजेपी के प्रवक्ता हैं, जरा उनकी भी बात सुन लेते हैं।
हर चीज में तो घोटाला किया है, जल जीवन मिशन में आप घोटाला कर रहे हैं।
अरे आपका जीवन जल जीवन मिशन तो 19 परसेंट उत्तर प्रदेश के अंदर लागू है, नीति आयोग रिपोर्ट दे रहा है, आपने तो कुछ काम ही नहीं किया है।
ठीक है, मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं, जरा मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं। केसवानी जी, केसवानी
मैं
22 परसेंट आप
जी, नहीं
उत्तर प्रदेश की
बजट नहीं
नहीं, शांत हो जाइए
मैं उत्तर प्रदेश
बजट
प्लीज।
की बात नहीं कर रहा, मैं उसके अलावा बात कर रहा हूँ।
इस्तेमाल नहीं हुआ, आप बड़े बड़े दावे कर रहे हैं कि पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी हो जाएगी, यूपी में एक ट्रिलियन हो जाएगी,
राकेश गोयल जी, प्रदीप भाटी जी, शांत हो जाइए प्लीज, कुछ हासिल नहीं होगा, कुछ हासिल नहीं होगा, कुछ हासिल नहीं होगा। दुर्गेश केसवानी जी, महंगाई की बात क्यों नहीं करती है बीजेपी?
देखिए अपर्णा
गदगद तो आप हैं लगातार मिल रही जीत से, कल बजट भी आ रहा है, लेकिन क्या जनता को राहत मिलेगी? लगातार विपक्ष हमलावर है महंगाई के मुद्दे पर।
देखिए विपक्ष की जो मैं बात करूंगा उस पर भी आऊंगा मैं आपको। हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। जब राजनीतिक विश्लेषक ही इस बात को मान रहे हैं कि भाजपा प्रचंड बहुमत की ओर अग्रसर है, और ये जो आरोप लगाने वाले लोग हैं ना, ये सिर्फ आलोचनाओं के रथ पर सवार हैं।
ये
इनके पास करने को है क्या, इनके पास दिखाने को है क्या? मध्य प्रदेश में कहीं ये नोटा से भी पीछे रहने वाले लोग आज बैठ के आरोप और उनको लगाने का काम कर रहे हैं।
और आपने किया ही क्या?
जनता इसको अच्छा नहीं मानती है। ये कहीं जनता के साथ खड़े रहने वाले लोग नहीं है। ये सिर्फ अपनी अपनी कैसे हम हम कैसे काबिज हो जाएं, कैसे झूठ बोलें, कैसे छल करें, कैसे कपट करें, कैसे धोखा दें, ऐसे लोग हैं ये लोग। और इनका तो जनाधार है ही नहीं कहीं पे।
मुझे लगा आप अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, अपने नेता के बारे में बता रहे हैं।
अरे मैं सभी के बारे में बता रहा हूँ, आप क्यों विचलित हो रहे हो?
और जो पार्टी तीस साल चुनाव हारती आई हो वो अब हारने की जीतने की बात करती है तो बड़ा हास्यात्मक लगता है।
मत चुनाव ये खाली खाली गड़ा भाजी गना वाला मामला है, इसलिए Congress इसीलिए ये सब चीजें समाजवादी पार्टी के नेता जो कर रहे हैं यहाँ बैठ के, जनता भली भांति परिचित हो चुकी है। हम उनतीस की उनतीस सीटें मध्य प्रदेश में जीतने जा रहे हैं अपर्णा जी। हम हम क्योंकि जनता के साथ उनके दुख में, दर्द में, तकलीफ में खड़े रहने का काम करते हैं, इसलिए जनता
उनतीस की उनतीस सीटें आप जीत लेंगे तो विवेक त्रिपाठी जी क्या करेंगे? विवेक त्रिपाठी जी, आप तो शांत है कि यहाँ पर भाटी जी नोएडा में हैं
देखिए ये इसलिए
जी, इतना आत्मविश्वास तो तभी,
तो फिर लगातार वो हमलावर है बीजेपी पर। आप नहीं करके आए क्या होमवर्क, या साइकिल पे ही सारा दारोमदार है?
इतना इतना आत्मविश्वास तो तभी हो सकता है जब ईवीएम घर पे तैयार हो रही हो। इतना आत्मविश्वास तो तभी हो सकता है जब ईवीएम भाजपा कार्यालय में तैयार की जा रही हो और भाजपा तो गठबंधन में चुनाव लड़ रही है ईडी और सीबीआई के साथ में। आज पूरे देश भर में जिस तरीके का भय का माहौल बनाने का यहाँ पे प्रयास किया जा रहा है, विपक्षी पार्टियों की आवाज को दबाने का जो प्रयास किया जा रहा है, आज भाजपा के पास में मूल मुद्दों पर बताने के लिए, रिपोर्ट कार्ड पेश करने के लिए कोई तथ्य ही नहीं है।
देखिए अपर्णा जी, ये यह बात से तय करता है कि ये लोग मिला रहे हैं, नहीं मिला रहे हैं। अगर अगर आप ईवीएम से चुनाव जीतते हो तो ईवीएम ठीक है, कैसे बताओ दिग्विजय सिंह
केसरी जी, आपको पूरा मौका मिला, बड़ी मुश्किल से विवेक जी कुछ बोल रहे हैं, जरा बोलने दीजिए उन्हें।
महंगाई, बेरोजगारी, ऐसे मुद्दे
ठीक है, ठीक है।
निश्चित ही आज जब जो मूल मुद्दे हैं, देश की जो मूल समस्या है, उनसे ध्यान भटकाने का भाजपा यहाँ पे प्रयास कर रही है। कितने शर्म की बात है कि देश के प्रधानमंत्री कर्नाटक के चुनाव में खड़े होकर रैली में ये बात कहते हैं कि कल ईवीएम का बटन बजरंगबली का नाम लेके दबाएं, भाजपा को वोट दें, देश की सेना के नाम पे वोट मांग रहे हैं। क्या हुआ आपके मूल मुद्दे जो आपने चुनाव से पहले जो वादे किए थे, उन वादों को आप कितना पूरा कर पाए? उन वादों पर आज क्यों बात नहीं करते? उन सारे मुद्दों पर ध्यान भटकाने का प्रयास क्यों किया जा रहा है?
नहीं, लेकिन हर अच्छा काम करने से पहले भगवान का नाम तो लिया जाता है ना, और कर्नाटक में तो रिजल्ट आपके अनुरूप रहा तो आप उसको लेकर खुश रहिए।
तो निश्चित ही आज जब इनका रिपोर्ट कार्ड है, नहीं तो भगवान के नाम पे आप राजनीतिक राजनीतिक दल है कि धार्मिक दल है, पहले तो ये तय करना पड़ेगा। आपने पहले बात की थी कि हम महंगाई खत्म करेंगे, बेरोजगारी खत्म करेंगे, उन मोर्चे पे आप विफल साबित हुए।
हो रही है, क्यों क्यों आप सुनने का काम कर रहे हो?
आज आप देखिए किस तरीके से भर्ती प्रक्रियाओं में दूषित किया जा रहा है, भ्रष्टाचार किया जा रहा है, पद बेचे जा रहे हैं, पैसे लेके भर्ती की जा रही है।
हम हम तो राजनीतिक दल के पर धार्मिक काम तो हम करते हैं, हमें हम अपने धर्म से जुड़े
हम शिकायत करते हैं, आप जांच करते हैं, जांच में उन तथ्यों को आप नजरअंदाज कर देते हैं जिनके ऊपर जांच की गई थी।
तो ईवीएम का बहाना दे रहे हो, क्यों कर्नाटका में ईवीएम नहीं चल गया?
आपने पटवारी भर्ती परीक्षा को क्लीन चिट दे दी, जो आरोप लगाए गए थे, जिन पे आपत्तियां ली गई थी, उन सभी मुद्दों को आपने दरकिनार कर दिया।
पूछिए दिग्विजय सिंह से, बेटे उनसे क्या जो बोल रहे हैं कि ईवीएम तो ये सिर्फ चुनाव में अपनी का काम तो Congress करती है।
आपने क्लीन चिट देने का काम किया। व्यापम में घोटाला हुआ, हमने पहले भी लड़ाई लड़ी, हम सड़कों से लेकर कोर्ट तक गए। पूरी भाजपा उस घोटाले पे
मुझे लगता है
ठीक है, दोनों की ही बात ना एक साथ ओवरलैप हो रही, कुछ हासिल नहीं हो पा रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
पर्दा डालने का काम कर रही थी। पूरी भाजपा कह रही थी कि व्यापम में कोई घोटाला नहीं हुआ, पर कोर्ट गए, लोग जेल गए।
मैं एक मिनट,
जब गलती नहीं हुई तो जेल क्यों गए? कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार का गढ़ बन चुका है और भाजपा जिस तरीके से रिमोट से चल रही है, भाजपा ने
ठीक है, सरमन नगेले जी वरिष्ठ पत्रकार हैं, वो भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं,
आप
गठबंधन कर लिया है।
बखूबी जानते हैं मध्य प्रदेश की सियासत को, जरा उनसे समझ लेते हैं।
बात कर रहे हैं, आप भ्रष्टाचार के मुद्दों को लेकर जनता जनता ने आपको किया।
एक और चीज देखिए, गठबंधन के भविष्य को लेकर, आम चुनाव की रणनीति को लेकर हम बात कर रहे थे। नगेले जी, देर आए दुरुस्त आए, लेकिन सर जरा बता दीजिए, वही सवाल मैं आपसे भी रिपीट करूंगी कि समाजवादी पार्टी Congress के लिए जरूरी है या मजबूरी है? पुराने जो आंकड़े हैं उन पर ध्यान दिया जाए या आगे भविष्य की ओर देखा जाए?
देखिए अपर्णा जी, दोनों ही चीजें हैं, मजबूरी भी है और जरूरी भी है, क्योंकि जिस तरह से
सर ये तो आप सेफ़ खेल रहे हैं सर, फिफ्टी फिफ्टी बोल दिया आपने।
नहीं देखिए, जिस तरह से एक पूरा नैरेटिव और परसेप्शन पूरे देश में बन रहा है माननीय नरेंद्र मोदी जी के पक्ष में, उसके हिसाब से देखा जाए तो मजबूरी भी है और जरूरी भी है। अब मैं कुछ अपर्णा जी आपके चैनल के माध्यम से कुछ तथ्यात्मक आंकड़े देना चाहता हूं। देखिए, 2019 का जब चुनाव हुआ तब भारतीय जनता पार्टी को सैंतीस दशमलव तिरतालीस प्रतिशत वोट मिले और Congress को उन्नीस दशमलव इक्यावन प्रतिशत वोट मिले। लेकिन हाल ही में जो विधानसभा के चुनाव हुए पांच राज्यों के, वहां पर Congress को बीजेपी से 12 लाख मत अधिक मिले, 12 लाख वोट ज्यादा मिले। Congress को चार करोड़ बानवे लाख मिले और बीजेपी को चार करोड़ अस्सी लाख मिले। अब जो मोदी जी का जो फोकस है वो देखिए मैं बताना चाहूंगा कि वो क्या है। देखिए, मोदी जी ने एक नैरेटिव सेट कर दिया राम मंदिर वाला, उसके बाद तुरंत जो उनका जो वोटर है वो उनको उन्होंने सेट कर लिया, फिर वो तुरंत बिहार पहुंच गए, कर्पूरी ठाकुर जी के बीच में, ओबीसी के बीच में, फिर नीतीश कुमार जी उनके साथ में आ गए। तो उनका ये अपना एक लक्ष्य है कि हमारा वोट प्रतिशत बढ़ जाए और जो विधानसभा चुनाव में पांच राज्यों में कम हुआ है वो हम ज्यादा लेकर आए और लोकसभा चुनाव में हमारी सरकार बने। और सरकार बनने में कहीं कोई बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं है, क्योंकि एक जो उनका सेट वोट है वो तो जो लगभग सैंतीस फीसदी है, वो तो बीजेपी के पक्ष में मत करेगा नहीं करेगा ये कहना मुश्किल है, लेकिन वो मान के चलते। और जो जो धर्म से जुड़े हुए मतदाता रहते हैं, जो धर्मभीरु लोग रहते हैं, जो बीजेपी का परंपरागत वोट है, वो तो राम मंदिर के बाद से परसेप्शन और नरेटिव।
हम्म। धर्म सनातन हिंदुत्व ये कि ऐसी पिच है जिस पर अगर बीजेपी खेलने उतरी और वो करती भी ऐसा है, सामने वाले को भी उसी पिच पर ले आती है और उस पर जीत जाती है। भाटी जी यहाँ पर कुछ कहना चाह रहे थे सर आप ही की बात पर। जी भाटी जी बताइए।
मैं पत्रकार भाई से एक चीज़ कहना, वो कह रहे थे उधर राम जी को सेट कर लिया, इधर कर्पूरी ठाकुर जी को सेट कर लिया। देखिए सिद्धांत पे चलना बहुत जरूरी, ना तो ये राम के सिद्धांत पे चलते हैं, ना ना ये ना ये कर्पूरी ठाकुर जी के सिद्धांत पे चलते।
तरह की भाषा का रहे हैं। क्या राम और राम जी को सेट करना, मुझे लगता है कि ये इनका अपना परिचय है।
अगर चलते तो कर्पूरी ठाकुर जी ने मुंगेरी लाल कमीशन आ, बनाया 1978 में, आपने उनासी में आके उसकी उनकी सरकार गिरा दी जनसंघ ने उनकी।
विशेष की राजनीति करने
तो आप कर्पूरी ठाकुर जी के कैसे सगे हो गए? उन्होंने 26 परसेंट जाति जनगणना की बात करी, 26 परसेंट आरक्षण दिया।
ये बात की अगर आप बात कर रहे हो, जनता जनता भली भांति समझती है आप सिर्फ एक विशेष
आप बात करिए 20 परसेंट आरक्षण ओबीसी को दिया था, आप दीजिए तीन गुना, जिस तरह से उन्होंने तीन परसेंट लेडी उसके वोमेन्स के लिए दिया और तीन परसेंट उन्होंने अगड़ी जाति के लिए दिया, तीन तीन गुना आरक्षण बढ़ गया।
आप लोगों को तो है नहीं, जनता तो करती नहीं, आपको ऐसी बातें करता सब जनता के बीच में अगर आप जाओगे जनता आपका विश्वास आपको देगी।
आप दीजिए चलिए तीन तीन गुना आरक्षण, सिद्धांत पे तो चलिए कर्पूरी ठाकुर जी के। कर्पूरी ठाकुर जी का नाम लेके वोट बटोरने के अलावा आपके पास हर ऐसे सिंबॉलिकली आप जाके कभी राष्ट्रपति जी वो जो एसटी समाज से आती हैं, उससे पहले गोविंद साहब थे, एससी समाज से आते थे, उनको मंदिर तक में घुसने नहीं दिया। आपको ये जानकारी है या नहीं है मुझे नहीं पता। इस तरह से किसी भी एक व्यक्ति से उस समाज का भला नहीं हो सकता। अगर आप ऐसा सोचते हैं उससे वोट मिल जाती है तो ये समाज के लिए बड़ा दुखदाई है।
कहीं का आरोप भाटी जी ने उड़ा रहे, आप तो चुनाव की बात करके बताओ कि आप क्या लेकर जनता जनता आपको समझ चुकी है कि आप सिर्फ बोलने वाले, छल करने वाले लोग हो, राजनीति करने वाले लोग।
और इस तरह की बातें भी सोचना समा, समाजवादी पार्टी इन सब में बिलीव नहीं करती है। भारतीय जनता पार्टी सिर्फ वोट के लिए किसी का नाम लेके किसी को आगे करके और सिर्फ अपना उल्लू सीधा करना चाहती है, इससे ज़्यादा कुछ और हासिल होने वाला नहीं है भाजपा को।
जनता इस चीज को भली भांति समझती है।
और चुनाव में लोग समझते जा रहे हैं।
उसके बाद अगर आप इस तरह की आरोप लगाने का काम, आलोचना लगाकर अगर आप जनता के बीच
नहीं बताइए, मैंने कुछ फैक्चुअली गलत कहा हो तो आरोप क्या लगाया?
इन बात
आप फैक्चुअली बताइए कुछ गलत कहा हो तो, जो भी बात मैंने कही आप बताइए, तथ्यात्मक रूप से
हमने जो काम किया है, आज भारत का अगर आप बात
तो सुन
बताइए ये फैक्ट गलत
करोगे,
लेते हैं, सुन लेते हैं, फिर उन्हें सुन लेते हैं।
था मेरा।
का हमने इलाज करने का काम किया है, पीएमवाई के माध्यम से हमने मकान देने का काम किया है, स्वच्छ स्वच्छता मिशन के तहत स्वच्छता का किया है,
नीति आयोग की रिपोर्ट है 60% पक्के घर
नहीं नहीं, मकानों में तो
उत्तराखंड के माध्यम
अपने
भ्रष्टाचार है,
अरे आप अगर
अपने पक्के घर नहीं है उत्तर प्रदेश में।
मकानों में तो
गाँव के बीच में
नीति आयोग
भ्रष्टाचार है, लोगों ने
आओगे,
की रिपोर्ट है 2023 की, पढ़
स्वीकारा।
की बात करो,
लीजिएगा और उसके बाद
आपके मंत्री जब मकानों के
इंफ्रास्ट्रक्चर आप,
आइए, पढ़ के आइए जरा।
कागज दे रहे हैं और खुद ही पूछ रहे हैं पैसे तो नहीं दिए, तो आप ही के
आप विकास के, आप विकास के
60%
एक मिनट
हितग्राही खुद बता रहा है कि पैसे दिए, पैसे दे के मकान मिला है,
अपने घर, अपना पक्का घर नहीं है उत्तर प्रदेश के अंदर, आप कह रहे सबको पक्के घर दे
भाटी जी, भाटी जी एक मिनट,
उसमें भी
दिए।
के स्वामी जी की बात सुन लेते हैं।
भ्रष्टाचार हुआ है।
क्या देश के इतना काम होता है वो हमने करने का काम किया है भाटी जी। इसीलिए जनता एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन बार आशीर्वाद देने वाली है। ये सिर्फ विकास है तो हम लोगों ने काम किए, जनता के हित के जो काम करते हैं ना तो जनता निश्चित रूप से उसको आशीर्वाद देती है।
तीस बार नहीं भी दिया है, ये तो चलता रहता है लोकतंत्र में।
आप देखेंगे हम लैंडस्लाइड विक्ट्री की ओर बढ़ेंगे इस बार भी।
विवेक जी, लैंडस्लाइड विक्ट्री, 29 की 29 सीटें लगातार काम पर है बीजेपी।
या तो ईवीएम सेट कर रहे होंगे तभी उनतीस से उनतीस जीतने की यहाँ पे दावा कर रहे हैं।
अरे आप तो एक जगह राम भगवान को सेट करने की बात करते हो, एक जगह ईवीएम पर आप जनता की नब्ज को क्यों नहीं पहचानने का काम करते हो?
और मेरे से पूर्व प्रवक्ता महोदय ने जिस प्रकार से बताया कि प्रधानमंत्री आवास, तो आपके प्रधानमंत्री आवास की पोल तो आप ही के समारोह में खुल गई, जो मंत्री जी कागज भेंट कर रहे हैं, प्रमाण पत्र दे रहे हैं आवास का, और हितग्राही स्वीकार रहा है कि रिश्वत दे के मिला है।
जनता आपसे दूर होती जा रही है विवेक जी, Congress से जनता दूर होती जा रही है अपर्णा जी। जनता भली समझ कि ये लोग सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आरोप करने का चुनाव हार
हमारे चलते चुनाव में मध्य प्रदेश में प्रधानमंत्री आवास की गुणवत्ताहीन जो आवास का निर्माण हुआ है उसका आप ही के विधायक ने दौरा किया और वहां जाके देखा। रामेश्वर शर्मा जी अपनी विधानसभा में जाते हैं तो देखा।
बताओ जब आपकी वंदना में